नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता और इस वक्त हम नोएडा के सेक्टर 93A में मौजूद हैं, जिसको लेकर चर्चा यहां पर हो रही है। ट्विन टावर को आज गिराया जाना है, काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है और अब से कुछ ही देर में इस ट्विन टावर को धराशायी कर दिया जाएगा। हम आपको तस्वीरों के माध्यम से भी दिखाते हैं। ये ट्विन टावर जो आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं, अब से कुछ ही समय बाद जैसे ही घड़ी का कांटा 30 पर पहुंचेगा, यानी कि 2:30 बजे इस ट्विन टावर को धराशायी कर दिया जाएगा। लेकिन उसके बाद कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। दरअसल इस ट्विन टावर को जब धराशायी किया जाएगा तो इससे 80 लाख टन मलबा निकलेगा। आखिर उस मलबे का क्या होगा, ये एक बड़ा सवाल है। इसके अलावा जो पॉल्यूशन बढ़ेगा वो एक दूसरी बड़ी समस्या यहाँ पर खड़ी होगी। तो तीसरी समस्या है लोगों के स्वास्थ्य को लेकर, जिसको लेकर तमाम गाइडलाइंस भी यहाँ पर प्रशासन की तरफ से जारी की गई है ताकि लोग उन गाइडलाइंस का पालन करें, मास्क पहने, अपने आप को धूल के गुबार से बचा कर रखें, क्योंकि जैसे ही ये टावर ध्वस्त होगा धुएं का गुबार चारों तरफ फैल जाएगा, धूल का गुबार चारों तरफ देखने को मिलेगा। और खबर जो मिल रही है उसके मुताबिक अगर हवा के रुख की माने तो हवा का रुख दादरी की तरफ है, दिल्ली के दादरी की तरफ है। ऐसे में ये जो धुआं है, ये जो धूल है, वो दादरी तक देखने को मिलेगा, यानी कि वहाँ के लोग भी इससे अपने आप को बचा नहीं पाएंगे। तो ये तमाम तरह की दिक्कतें, तमाम तरह की समस्याएं जो आम लोगों के सामने यहाँ पर पैदा होंगी, यानी कि तीन बड़ी समस्याएं हैं। एक तो जो मलबा यहाँ से निकलेगा उस मलबे को किस तरह से हटाया जाएगा, तो दूसरी समस्या यहाँ पर ये खड़ी होगी कि जो धूल का गुबार यहाँ से निकलेगा उससे लोगों को दिक्कतें होंगी, उसको मैनेज करने के लिए किस तरह के इंतजाम यहाँ पर किए गए हैं। तो तीसरा बड़ा सवाल लोगों के स्वास्थ्य को लेकर खड़ा हो रहा है, खास तौर से जो अस्थमा के मरीज हैं या जिनको सांस की बीमारी है, सांस की समस्या है, उसका यहाँ पर कैसे इंतजामात किए गए हैं, ये एक बड़ा सवाल यहाँ पर खड़ा हो रहा है। ट्विन टावर जो इन तस्वीरों में भी आप देख पा रहे हैं उसे कुछ ही देर में धराशायी किया जाएगा, लेकिन उसके बाद जो समस्याएं होंगी उसे लेकर भी चिंता यहाँ पर जताई जा रही है। और इसी पर चर्चा करने के लिए इस वक्त हमारे साथ खास मेहमान भी जुड़ रहे हैं। आप अपना तारुफ कीजिए सबसे।
मेरा नाम मान सिंह चौहान है और मैं सेक्टर 44 में रहता हूँ। यहाँ देख रहे हैं जो बड़ी जिज्ञासा है लोगों में, शहर के लोगों में, और ये पहली बार ऐसा नोएडा में हो रहा है, फर्स्ट टाइम। वैसे तो किसी हद तक ये बहुत बड़ा डिसीजन आया है सुप्रीम कोर्ट का, मैं उसका स्वागत करता हूँ, सम्मान करता हूँ, क्योंकि इस जो ट्विन टावर का आज धराशायी हो रहे हैं टावर, इसका एक संदेश बहुत आगे तक हमेशा कई पीढ़ियों तक जाएगा। नोएडा में जो गदर मच रहा है, जो भ्रष्टाचार की सीमाएं सारी तोड़ दी गई हैं, उस पर कहीं ना कहीं एक ज़रूर अंकुश लगेगा और लोग इस पर ज़रूर, जो सरकारी अधिकारी, जो नेतागण हैं, इस पर ज़रूर अमल करेंगे कि ऐसा भी हो सकता है। और मैं बधाई दूंगा उन माननीय न्यायाधीशों का, सम्मानित सुप्रीम कोर्ट का, जिन्होंने ये बहुत बड़ा डिसीजन लिया है। और ये आज ये हम साक्षात होता है, अभी एक घंटे बाद जो बिल्डिंग हमारे पीछे खड़ी है, ये दोनों टावर, ट्विन टावर यहाँ से हमेशा के लिए धराशायी हो जाएंगे।
बिल्कुल, ये इतिहास के पन्ने में भी अब दर्ज होंगे। अब से कुछ ही देर में, यानी कि ठीक जैसे ही 2:30 बजेगा उसके बाद ये दोनों के दोनों ट्विन टावर धूल में मिल जाएंगे। लेकिन इसको लेकर कई तरह की समस्याएं भी खड़ी होंगी, उन समस्याओं के बारे में भी हम चर्चा यहाँ पर करेंगे। सर, सबसे पहले आपका तारुफ।
Myself Mukul Bajpayee, मैं I am staying in Noida only. I am a part of काफ़ी एसोसिएशंस में जुड़ा हुआ हूँ एंड नोएडा लोकमंच एंड कई एसोसिएशंस है। आज जो ये ट्विन टावर का जो मैटर आया है और इसमें जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है, which is a welcome decision, and ये जुडिशरी कितनी स्ट्रांग है ये इन्होंने पहली बार, बहुत बार इन्होंने एग्जांपल दिए, लेकिन इस फील्ड में कंस्ट्रक्शन के उसमें पहली बार दिखाया है। And this will long message will go to all the other builders कि ऐसी कोई चीज़ें उन्हें फ्यूचर में नहीं करनी चाहिए। इससे नुकसान हर एक का हो रहा है, टाइम का। जिन जिन लोगों ने 2012 में ये फ्लैट्स खरीदे हैं उनकी कॉस्ट यहाँ बढ़ गई है। They don't know where to go now, maybe they have got the money, but उस पैसे का इस समय क्या करेंगे जबकि कॉस्ट के एस्केलेशन कम से 30 से 40% हो चुका है। But the Supreme Court decision we welcome. इसमें नोएडा अथॉरिटी, हमारी जो सीईओ साहब हैं, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। Police is doing a great work, so all the organization have joined together and they are doing a very successful thing here.
लेकिन सर, अब सवाल यहाँ पर खड़ा हो रहा है, जब ये ट्विन टावर गिरेंगे उसके बाद लोगों को काफ़ी दिक्कतें यहाँ पर होंगी, स्वास्थ्य संबंधी समस्या यहाँ पर लोगों को होगी, खास तौर से जो अस्थमा के पेशेंट हैं या दूसरी समस्या हैं उनके लिए दिक्कतें जाहिर तौर पर पेश आएंगी।
You are absolutely right, because this is happening and ये बड़ा ही कंजेस्टेड एरिया है, इसमें और भी इतनी मल्टी लेवल सोसाइटीज़ हैं, पीपल are residents staying. इस चीज़ को करने के लिए Noida Authority has taken a good step. 3-4 hospitals को उन्होंने एनरोल किया। हाँ, लेकिन लोगों को इस समय अपने आप को सेव करने के लिए they have to do their own health care. उसमें योगा करेंगे, प्राणायाम करेंगे, उससे उसकी हेल्थ पे रहेगा और उनको they have to be careful, because ये ऐसी सिचुएशन है कि which is unavoidable और इसमें पब्लिक को अपनी स्वास्थ्य के लिए, अपनी हेल्थ के लिए खुद ही काम करना पड़ेगा। एडमिनिस्ट्रेशन करेगा सब कुछ वो लोग कर रहे हैं, लेकिन जब तक सेल्फ हेल्प नहीं करेंगे ये इसकी सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। मैं एक छोटा सा क्वेश्चन इन लोगों से करना चाहता हूँ जिसने बिल्डिंग तोड़ी है।
I have a thought in my mind कि आप जो गुबार निकल रहा है, जो निकल रहा है, आप I don't know whether I technically I am not a technical man, ऊपर से पानी क्यों नहीं डाला जा रहा है? अगर वो पानी डलता है तो जो इतना गुबार ऊपर से निकल रहा है वो वहाँ पे ढक सकता है। मे बी कोई टेक्निकल चीज़ें हैं जिससे कि और प्रॉब्लम हो सकती है, I am not aware, but why it has not been done? This is a small question which I have in my mind, and I think they are the better judge. They have done, they are the better judge. But the thought in my came to my mind, so I thought I'll mention it to कि ऐसी चीज़ हो सकती थी तो अगर क्यों नहीं की गई है।
बिल्कुल, साथ ही साथ समस्या यहाँ पर ये भी है कि जिस तरह से आपने भी चिंता यहाँ पर जाहिर की है कि जो धूल का गुबार निकलेगा वो एक बड़ी परेशानी है, उसको दूर करने के लिए किस तरह के कदम यहाँ पर उठाए जाएंगे, उसके लिए यहाँ पर प्रशासन क्या कुछ इंतजाम यहाँ पर करता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन समस्या यहाँ पर एक और भी खड़ी हो रही है, जिस तरह से जब बिल्डिंग गिरेगी तो जो 80 टन का मलबा है उसे हटाने के लिए किस तरह के इंतजाम यहाँ पर किए जा रहे हैं, क्योंकि वो मलबा भी एक बड़ी
8,000
जी,
परेशानी है।
8,000।
ये बहुत बड़ी समस्या है अपने आप में और ये कई महीने तक ये मलबा जो कम से कम शिफ्ट करने में टाइम लगेगा और जब तक ये मलबा शिफ्ट नहीं होगा तो यहाँ के जो आसपास के लोग रहने वाले हैं और उनको बहुत बड़ी दिक्कत आएगी। तो वैसे तो ये मलबा जो सुनने में आ रहा है कि जो प्राधिकरण जो है इस मलबे को रोड्स बनाने में यूज करेगी, इस्तेमाल करेगा, लेकिन फिर भी कम से कम इतना 1000 टन माल निकलेगा यहाँ पर, इसको हटाने में ही कई महीने लगेंगे यहाँ पर। तो वैसे तो प्राधिकरण ने प्लानिंग करी होगी नेचुरली, प्रशासन मुस्तैदी से काम कर रहा है यहाँ पर। जैसे वाटर उसका पूरा डेली का डेली यहाँ टैंकर्स आएंगे, वो डालेंगे, जो सुनने में आ रहा है वो कितना कर पाएंगे वो तो आगे बताएगा, समय बताएगा, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट इसको लेकर बहुत मुस्तैदी से काम कर रही है और उम्मीद है कि जन स्वास्थ्य के प्रति लोगों की भावनाओं का ध्यान रखते हुए अवश्य इसमें कोई साकार कदम उठाएंगे, ऐसा मुझे उम्मीद है।
बिल्कुल, सवाल ये भी खड़ा किया जा रहा है कि क्या यही एक रास्ता है कि ट्विन टावर को ध्वस्त कर दिया जाए, क्योंकि अब इसको गिराने को लेकर भी सवाल खड़े होने लग गए हैं। ऐसे में ये कहा जा रहा है कि इसके जगह जो निर्धन लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, उनके लिए या इसका इस्तेमाल किया जा सकता था, या फिर हॉस्पिटल का निर्माण, अनाथ आश्रम का निर्माण या किसी और निर्माण कार्य में इसका इस्तेमाल किया जा सकता था, बजाय इसको कि गिरा दिया जाए।
That could have been another solution, but only problem है कि बाकी के जो रेजिडेंट्स हैं उनको ना एयर जा रही थी ना उनको सन रेज आ रही थी, तो they had a problem in that because when you create a structure आपको इतनी ओपन स्पेस छोड़नी पड़ती है। वो open space as per the bylaws होते हैं for making any society, which was not followed. तो ऑब्वियसली जो दूसरे रेजिडेंट्स हैं they were like staying in a jail, it's a cage for them. So it had to happen. You are right कि it could have been converted, लेकिन उनकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती थी किसी हालत में। तो उनकी प्रॉब्लम को टेक केयर करने के लिए the Supreme Court has taken, I think they taken a right decision. और and well it's a problem right now as far as concern कि गुबार उठेगा, ये होगा, वो है, लेकिन एटलीस्ट लोगों को सबक मिलेगा और नेक्स्ट टाइम जब लोग जाके बिल्डर से खरीदेंगे they will be more cautious about it कि सारे क्लियर हो गए। अब तो यूपी गवर्नमेंट ने रेरा बना दी है, तो that's a big help to everybody. तो एक मैसेज जाना भी बहुत ज़रूरी था और ये मैसेज बहुत अच्छा कन्वे किया है टुडे।
तो क्या लगता है कि इससे भ्रष्टाचार का खात्मा होगा? जिस तरह से हमने देखा नोएडा अथॉरिटी की मिली भगत भी यहाँ पर सामने आ रही है, लेकिन अब सवाल यहाँ पर यह भी खड़ा हो रहा है कि ट्विन टावर तो गिरा दिया जाएगा, लेकिन जो दोषी हैं उनको सजा कब होगी?
पिछली दोनों सरकारों में बसपा और सपा का कार्यकाल ऐसा रहा है मैडम, बिल्डर ने जो चाहा वो काम हुआ, जो उसकी मनमानी थी पैसे के बल पे वो सब काम हुए। यहाँ पर साक्षात आज उदाहरण सामने है। और हालांकि इस बिल्डिंग का उपयोग हो सकता था अन्य किसी कार्य में, लेकिन ये गिराना बहुत ज़रूरी था। इस गिराने से एक संदेश जाएगा आम जनमानस में कि ऐसा भी हो सकता है। कम से कम ये बिल्डर डरेंगे ज़रूर। <clears throat> जिन बिल्डरों ने एक आदमी से पैसा लेकर उसी पैसे को 10 जगह ला रखा आगे और कोई भी प्रोजेक्ट तैयार नहीं हो पाया पूरा, आज सबसे ज़्यादा स्थिति बिल्डरों की खराब है। जो स्थिति एक आम साधारण इंसान जो बैंक से लोन लेके किस तरह एक मकान फ्लैट बुक कर रहा है, कैसे वो रहना चाहता है भविष्य में, अपनी प्लानिंग करता है, वो सबकी 90% लोगों की शिकायत यही है कि वो सब उनकी प्लानिंग ध्वस्त हो चुकी है। केवल इन बिल्डरों ने अपना घर भरने का काम किया है, जनहित में इन्होंने कोई कार्य नहीं किया।
बिल्कुल, तो इस फैसले से एक नज़ीर पेश किया है सुप्रीम कोर्ट ने, सरकार ने।
मैं
Exactly. Yes, exactly, you are right. They have set example for everybody now कि जुडिशरी है स्ट्रांग है, they can take a strong step and वो हर एक को फॉलो करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट टाइम एनी बिल्डर कोई भी अगर करने की सोचता है तो वो 10 बार सोचेगा यार कल ये ना हो हमारे साथ ये हो जाए। So we welcome the decision of the Supreme Court and the government and Noida Authority. Ritu ji has doing a fantastic job. Yogi साहब तो कर ही रहे हैं, तो which is a great thing for our UP at least and for the nation as well.
चलिए, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
Thank you.
तो यहाँ पर आपसे कुछ ही देर का इंतज़ार है, काउंटडाउन स्टार्ट हो चुका है और उसके बाद ये दोनों के दोनों ट्विन टावर जो इस वक्त आप तस्वीरों में भी मेरे पीछे देख पा रहे हैं, आपसे कुछ ही देर में ये ट्विन टावर धराशायी हो जाएगा और सिर्फ इतिहास के पन्नों में इस ट्विन टावर की चर्चा होगी। लेकिन एक बहुत बड़ा नज़ीर यहाँ पर पेश किया जा रहा है उन भ्रष्टाचारियों के खिलाफ जिनकी मिली भगत के चलते ही इस ट्विन टावर का निर्माण यहाँ पर किया गया है और इस पर कहीं ना कहीं लगाम लगाने की कवायद कोशिश के तौर पर भी इसे देखा जा रहा है। कैमरामैन डीपी यादव के साथ अंकिता सिंह, janbhawanatimes.